नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास oppo a15 है या फिर ओप्पो का कोई और मॉडल है तो यहाँ पे आप असिस्टिव बॉल की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। असिस्टिव बॉल की सेटिंग करने के लिए या फिर assistive touch की सेटिंग करने के लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कन्वीनियंस टूल्स का, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। असिस्टिव बॉल का ऑप्शन देखने को मिले, मिलेगा, आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। आप इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पे आपको इस टाइप से एक छोटी सी बॉल देखने को मिलेगी। मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ, बॉल नहीं है, और इसे ऑन करने से आपको यहाँ पे बॉल देखने को मिल जाएगी। आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये बैक हो जाएगा, लेकिन आप यहाँ पे सेट करना करेंगे तभी यहाँ पे ये काम करता है अच्छे से। तो असिस्टिव बॉल पे क्लिक करके यहाँ पे आप यहाँ पे टैप मेन्यू क्लिक कर देंगे तो ये जब भी आप इसे टैप करेंगे तो मेन्यू खुल जाएगा। अगर गेस्चर ऑप्शन कर देंगे तो ये बैक हो जाएगा, ठीक है। तो टैप मेन्यू पे आपको सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे टैप करने से क्या-क्या खुलता है, तो गो बैक, तो गो बैक वाले ऑप्शन की जगह आप यहाँ पे नोटिफिकेशन ड्रॉअर भी क्लिक कर सकते हैं, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन ड्रॉअर आ जाएगा। टेक स्क्रीनशॉट, मतलब इस पे आपका स्क्रीनशॉट का ऑप्शन, रिसेंट टास्क और लॉक फ़ोन स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और होम स्क्रीन का। तो यहाँ पे आप ऐसे बारी-बारी से क्या सेलेक्ट करना है आपको वो सेलेक्ट कर लेंगे और बैक कर देंगे ताकि, अ, ये आप यूज़ कर सके असिस्टिव बॉल में। तो यहाँ पे आप बारी-बारी से चेंज कर लेंगे और जो आपको रखना है वो आप सेट कर सकते हैं। इसके बाद आप कट कर देंगे इसको और यहाँ पे नॉर्मली बैक कर देंगे। अब यहाँ पे आप असिस्टिव बॉल को ऐसे टच करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका इस टाइप से नोटिफिकेशन ड्रॉअर आ जाता है, यहाँ पे स्क्रीनशॉट आ जाता है, task bar, screen lock, home screen ऐसे आ जाता है ये। और असिस्टिव बॉल को आप यहाँ पे ऐसे सेलेक्ट करके कहीं पे भी रख सकते हैं। और हटाना है तो हटाने के लिए आपने जहाँ से ऑन किया था वहीं से आप ऑफ़ कर देंगे तो ये हट जाएगा। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।